उधारण 13 कोश्टक में साइन 47 अंच बटा कॉस 43 अंच कोश्टक बन की घाद दो धन कोश्टक में कॉस 43 अंच बटा साइन 47 अंच कोश्टक बन की घाद दो रिन चार कॉस की घाद दो 25 अंच कमान हमें ग्याद करना है इसके लिए सबसे पहले बराबर हम साइन 47 अंच को लिखेंगे साइन कोश्टक में 90 अंच रिन 43 अंच अब 90 और 43 का अंतर 47 अंच होता है तो हम 47 अंच के स्थान पर 90 अंच रिन 43 अंच लिखें चुकि हमारे पास नीचे में कॉस 43 अंच दिया है धन उसी तरह से इसको हम कोश्टक में रख लेंगे और इसकी घात दो है तो कोश्टक के बाहर में घात दो उसी तरह से कोश्टक में कॉस नब्य अंच रिन 47 अंच लिखेंगे हम नब्य में से 47 को घटाएंगे तो हमें 43 अंच में लेगा तो कॉस 43 अंच के स्थान पर हम कॉस नब्य अंच रिन 47 अंच देखे बटा साइन 47 अंश और कुष्टक बन इसकी गहात 2 रिण 4 क्योंकि हम जानते है कि कॉस 45 अंश का मान जो होता है वो एक बटा वर्मूल 2 होता है यह हमारा कॉस 45 अंश का है मान और क्योंकि कॉस की गहात 2 है तो हम यह कुष्टक के बाहर की गहात 2 लगा देंगे एक बटा 2 की गहात 2 अब हम जानते है कि साइन 90 अंश रिंड थीटा जो होता है वो कॉस थीटा होता है और थीटा के स्थान पर हमारे पास 43 अंश लिखा गया है तो यहां पर हम क्या लगाएंगे सूत्र साइन 90 अंच रिन थीटा बराबर कॉस थीटा तो यह हो जाएगा कॉस 43 अंच बटा कॉस 43 अंच और कुष्टक के अंदर में रखेंगे और इसकी घात दो धन कॉस 90 अंच रिन 47 अंच को हम साइन 47 अंच लिखेंगे क्योंकि हम जानते है कि कॉस 90 अंच रिन थीटा जो होता है वह साइन थीटा होता है तो यह बन जाएगा हमारा साइन 47 अंच बटा साइन 47 अंच की घात की घात दो रिन 4 और गुणा एक का वर्ग एक हो गया और वर्मूल दो का वर्ग दो हो जाएगा यहां पर कॉस तरौली संच बटा कॉस तरौली संच अंच और हर से कट जाएगा और हमें प्राप्त होंगा एक और एक का वर्ग.. वर्ग होता हैं एक धन यहां पर बि कॉसी तरह से उस況 स्दालिस अंच बटा साइन से तालीस अंच अंश ऑर हर में कट जाएंगा और इसका मान एक का बिखब जो होँगा एक आ जाएंगा रिण यहाँ पर हमान इसका दो सलिय हम दो दूनी 4 दो चार करके काटेंगे तो यहाँपर दो एक अदो अब बराबर एक और एक धन एक दो रिन दो बराबर दो रिन दो बराबर शुन्य यह हमारा इस प्रश्ण इस उधारण का हल होगा तो यहां पर हमारे पास उत्तर आया इसका शुन्य